हेलो फ्रेंड, नमस्ते। घर और किचन के काम करना काफ़ी मुश्किल लगता है, लेकिन इन्हीं कामों को छोटे छोटे tips and tricks के थ्रू किया जाए तो यही काम काफ़ी आसान हो जाता है। तो आज मैं आप लोगों के लिए इसी तरह के ट्रिक्स शेयर करने वाली हूँ।
tips and छोटे
तो देखिए, आज का पहला टिप्स है, यहाँ पे मैंने पेंसिल का ये जो बॉक्स है इसको मैंने ले लिया है। तो इस तरह का कोई भी आपके पास खाली रैपर पड़ा है तो उसे ले लीजिए। और देखिए, यहाँ पे मैंने थर्माकोल लिया हूँ। अब इसको ना इसके साइज़ से नापना है। आप जितना भी छोटा बड़ा बनाना चाहती है, जितना जितना भी आपके पास छोटा या बड़ा रैपर है उसे लेना है और उसी के साइज़ का थर्माकोल भी लेना है। इस तरीके से नाप के और कट कर लेना है। तो मैंने इसी तरह से दो कट कर
तो कट कर लूँगी। तो देखिए मैंने दो इसलिए कट की हूँ ताकि हमारा जो थर्माकोल है बहुत ही पतला था, तो इसको मैंने थोड़ा सा मोटा कर दिए हैं। तो देखिए अब इसको ना इसके अंदर डालना है। इससे ना आप आराम से डालिएगा, तोड़ना नहीं है। तो मैंने डाल दिए डाल दिए हैं।
देखिए इस तरीके से
अब हमें क्या करना है, इसके ऊपर ना अच्छे से कवर करना है ताकि ये दिखने में सुंदर लगे। तो मैंने यहाँ पे कार्ड ली हूँ, आपके पास अगर गिफ्ट पेपर है तो उसे भी आप तरीके से।
इस तरह कवर कर
तो देखिए बहुत ही अच्छे से मैंने चारों तरफ इस तरीके से चिपका दी हूँ। अब हमें क्या करना है, इस तरीके से डबल से टेप लेना है और इसके ऊपर लगा देना है। एक्स्ट्रा जो टेप है इसे ना कट कर दीजिए। और कट करने के बाद देखिए यहाँ पे मैंने कट कर देती हूँ। अब हमें यहाँ पे लेना है जो कील होते हैं उसे लेना है इस तरीके से। कोई भी आपके पास छोटा बड़ा हो इसे ले लेना है। मैंने यहाँ पे दोनों साइज के कील ले ली हूँ। अब इसको इसके अंदर डालना है। तो आप अपने हिसाब से आ, कम ज़्यादा जितने भी इसके दूरी रखना चाहती है उसी तरीके से अपना इसको इसमें लगा देना है चारों तरफ इसी तरीके से। तो देखिए मैंने इसको सारे में इसी तरीके से डाल दूँगी। आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा दूरी पर रख सकती हैं। तो देखिए सारे मैंने यहाँ पे डाल दिए, आपको ना पूरे डाल के दिखाती हूँ। इस तरीके से डाल देना है। देखिए अब दिखने में कितना सुंदर लग रहा है। इस तरीके से बना के रेडी कर सकती हैं। बिल्कुल भी एक रुपया इसमें खर्चा होने वाला नहीं है, जीरो कॉस्ट में बन के रेडी हो जाएगा। तो इस तरीके से आप बना लीजिए और कहीं पे इसे हैंग कर दीजिए। देखिए मैंने यहाँ पे चाबी हैंग कर दी इस तरीके से। आप इसे कहीं पे चिपका दीजिए और देखिए कितना सुंदर सा हमारा चाबी होल्डर है। इस तरीके से ना बन के रेडी हो गया। इसमें आप किचन में भी इसको ना यूज कर सकती है छलनी करछी को हैंग करने के लिए। तो बहुत ही सुंदर सा हमारा प्यारा सा ये ऑर्गेनाइजर बन के रेडी हो गया है। तो इस तरीके से आप भी ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा और कैसा ये आइडिया लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो इस तरीके से ना आप कुछ भी हैंग करने के लिए इसे ना बना के रख सकती है, यूज़ कर सकती हैं।
तो ज़ीरो कॉस्ट में बनने वाला है, इसे अपना बना के ज़रूर ट्राई टिप्स है दूध को लेकर।
अगली कीजिए।
तो देखिए यहाँ पे मैंने दो जगह दूध ली हूँ। अब एक दूध में मैंने पानी डाल देती हूँ इस तरीके से। और इसे ना चेक करने के लिए मैं ना बहुत ही आसान तरीका बताऊँगी। तो यहाँ पे मैंने बेलन ली हूँ, तो कोई भी लकड़ी के सामान ले लीजिए। अब देखिए जो मैंने दूध में पानी डाली हूँ, इसके ऊपर डाली हूँ दूध पानी वाला, तो बिल्कुल भी इसके ऊपर ना कोई भी दूध का निशान नहीं दिख रहा है। और जो पानी नहीं है दूध में, इस इस दूध को इसके ऊपर डाली हूँ तो देखिए अच्छे से हमारे दूध का एक निशान ये देखिए अच्छे से इसके ऊपर ना कोटिंग हो जा रहा है दूध का। तो इस तरीके से ना आप बहुत ही आराम से और इजी तरीके से दूध को पता कर सकते हैं कि हमारे दूध में पानी है या नहीं है। तो देखिए कितना अच्छा सा हमारे जिस दूध में पानी नहीं है उसके दूध में एक अच्छा सा लेयर हो जा रहा है, दूध का कोटिंग हो जा रहा है। जिस दूध में पानी है उस दूध में बिल्कुल भी दूध का पता नहीं चल रहा है। तो इस तरीके से आप दूध को चेक करके और दूध वाले को शिकायत भी।
कर
चलिए अगली टिप्स है आटे को लेकर। तो आटा का किसी किसी को ना आटा मुलायम नहीं होती है, तो मैंने यहाँ पे देखिए गुनगुना पानी ली हूँ और इसे ना आटा गूँथ रही हूँ। तो इस तरीके से अगर आप आपसे भी अगर आटा मुलायम नहीं होता है, रोटी सॉफ्ट नहीं बनती है, तो आप थोड़े से गुनगुना पानी कर लीजिए और उससे जब आटा गूँथेंगे तो बहुत ही मुलायम और आटा सॉफ्ट गूँथती है और उसकी रोटी भी बहुत अच्छी बनती है। तो देखिए इस तरीके से ना आप बहुत ही मिनटों में ना आपको टाइम भी नहीं लगेगा, इस तरीके से आपको फटाफट से सॉफ्ट और मुलायम आटा गूँथ के रेडी हो जाएगा। तो देखिए बहुत ही जल्दी से ना हमारी आटा बहुत ही परफेक्ट बन के गूँथ गई है। तो इस तरीके से आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा तावे को लेकर।
अगली टिप्स
तो तावा ना हम पूड़ी पराठा अगर बनाते हैं तो हमारे तावा बहुत ही ज़्यादा जल जाती है इस तरीके से और इसे छुड़ाना बहुत ही मुश्किल लगता है। तो इसे ना हमें क्या करना है, गैस पे रख देना है, थोड़े से तावा को गर्म कर देना है, इसके ऊपर हार्पिक डालना है इस तरीके से। तो थोड़े से गर्म होने के बाद इसके ऊपर डाल दीजिए। हमें ज़्यादा मेहनत भी नहीं करना पड़ता है और बहुत ही जल्दी हमारे ये जो तावा है बहुत ही आसानी से साफ़ हो जाती है। तो जो हमारे तवा है गर्म हो गई है तो मुझे दिक्कत हो रही थी। देखिए मैंने कपड़े के हाथ से इसे ना दिया को ली हूँ और इसके ऊपर इस दिए को अच्छे से रगड़ देना है। तो देखिए हमारी तवा बिल्कुल मिनटों में ना हमारी तवा देखिए यहाँ पे चमक रही है। तो इसको ना आप इस तरीके से बिना मेहनत के आप तवा को साफ़ कर सकते हैं। इस तरीके से आपको मैं ना इस तवा को धुल के दिखाऊँगी इस तरीके से।
देखिए मैंने पानी डाल दिया। अब इसे ना आपको अच्छे से धुल के दिखाऊँगी हमारी तावा कैसी है। तो देखिए हमारी तावा बहुत ही अच्छी तरीके से ना साफ़ हो गई है। आपके तावा भी अगर इस तरीके से जल जाती है तो अपना मिनटों में साफ़ कर सकती है, बिल्कुल भी टाइम और मेहनत नहीं लगेगा। तो आप इसे ना एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही यूजफुल है। तो आज का वीडियो यहीं तक का था। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों फैमिली में शेयर कीजिए और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलूँगी अगले वीडियो में। Thank you.